नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे मोहन राकेश द्वारा रचित नाटक आषाढ़ का एक दिन। ये नाटक आधुनिक हिंदी नाट्य साहित्य में अपना विशेष स्थान रखता है, तो आइए इसके बारे में जानते हैं। देखिए, सबसे पहले देखते हैं कि इस नाटक का नाम क्या है, आषाढ़ का एक दिन, और इसके रचनाकार कौन है, मोहन राकेश जी की ये रचना है आषाढ़ का एक दिन। उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में इसकी रचना की गई है और ये किस पर आधारित है, महाकवि कालिदास के जीवन को केंद्र में रखा गया है और इसमें 100 ईस्वी से लेकर 500 ईस्वी तक के के बीच का जो समय काल है उसकी घटनाओं को इस नाटक में आधार बनाया गया है। इस नाटक को संगीत नाटक अकादमी द्वारा पुरस्कृत भी किया गया और ये सम्मान इसको कब मिला, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में संगीत नाटक अकादमी द्वारा ये पुरस्कार प्रदान किया गया। निर्देशक मणि कौल ने उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में इस नाटक पर फिल्म भी बनाई थी और इस फिल्म को फिल्म फेयर पुरस्कार भी प्रदान किया गया है। यानी इस नाटक को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार तो मिला ही, इसके साथ साथ फिल्म जब जो इस पर बनी वो भी इतनी प्रसिद्ध हुई कि उसे फिल्म फेयर पुरस्कार भी प्रदान किया गया है। अब बात करते हैं अंक विधान की। इस नाटक में प्रमुख रूप से तीन अंक हैं। पहला क्या है, आदि। आदि यानी प्रारंभिक अवस्था, उसके बाद क्या है, मध्य, और उसके बाद अंत। यानी जो पहले से चली आ रही अंक विभाजन की पद्धति थी उसी को मोहन राकेश ने अपनाया है। आदि, मध्य और अंत। आदि यानी प्रारंभिक अवस्था है जब कथा प्रारंभ होती है, मध्य में कथा पूर्णता की ओर आगे, आगे बढ़ती है और उसके बाद अंत होता है, चाहे वो सुखद है या वो दुखद है। तो इस तरह अगर हम देखें तो प्रथम अंक में जो प्रमुख पात्र हैं वो अंबिका है, मल्लिका है, कालिदास, दंतुल, मातुल, निक्षेप और विलोम, ये प्रथम अंक में प्रमुख पात्र हैं। और इसकी समय सीमा की अगर बात करें तो प्रथम अंक में सुबह से लेकर शाम तक की घटना का चित्रण किया गया है। अब इसमें घटना क्या है, घटना में कालिदास और मल्लिका के प्रेम भाव की अभिव्यक्ति है और इसके साथ ही कालिदास का उज्जैनी चले जाना भी इसमें दिखाया गया है। देखिए, कालिदास और मल्लिका एक दूसरे से प्रेम करते हैं। जो घटना है उसमें आषाढ़ का पहला दिन है, आषाढ़ के महीने में बारिश शुरू हो जाती है, आषाढ़ का पहला दिन है। कालिदास और मल्लिका बारिश में एक साथ समय व्यतीत करते हैं। मल्लिका जब घर आती है तो उसको उसकी माँ है, मल्लिका की माँ कौन है, अंबिका, उसे ये व्यवहार अच्छा नहीं लगता और वो उसे टोकती है। क्यों? क्योंकि वो चाहती है कि मल्लिका उसकी जवान बेटी है, तो वो चाहती है कि उसका विवाह हो जाए और वो अपने घर परिवार में रचे बसे। इस तरह पर पुरुष के साथ बारिश में जाना या बाहर जाना उसे अच्छा नहीं लगता। तो उन माँ के मन की जो चिंता के भाव है उनको भी इसमें अभिव्यक्त किया गया है। उसके पश्चात कालिदास को बुलाया जाता है। कहाँ पर? उज्जैनी बुलाया जाता है। क्यों? क्योंकि कालिदास एक प्रसिद्ध कवि हैं, मेघदूतम इनकी प्रसिद्ध रचना है, तो उन्हें उज्जैनी बुलाया जाता है और मल्लिका उन्हें जाने के लिए विवश कर देती है। क्योंकि कालिदास की प्रसिद्धि चाहती है, मल्लिका चाहती है कि कालिदास खूब प्रसिद्धि प्राप्त करें, उनमें जो कला है उसका खूब विकास हो, इसीलिए कालिदास को वो उज्जैनी जाने के लिए विवश कर देती है। उसके बाद दूसरे अंक की अगर बात करें तो इसमें सभी पात्र हैं लेकिन कालिदास नहीं है, यानी इसमें कालिदास नहीं है, बाकी सब पात्र हैं पर कालिदास इसमें नहीं है। इसके साथ साथ अन्य जो और पात्र इसमें जुड़ जाते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया मल्लिका है, दंतुल है, मातुल है, निक्षेप है, विलोम है, अंबिका है, लेकिन यहाँ पर कालिदास इसमें नहीं है। इसके अलावा रंगिणी, संगिणी, अनुस्वार, अनुनासिक, रानी प्रियंगु मंजरी है। जो रानी प्रियंगु मंजरी है ये उज्जैनी की राजकुमारी है, जिसका विवाह कालिदास से हो जाता है, क्योंकि कालिदास उज्जैनी जाकर खूब प्रसिद्धि प्राप्त कर लेता है और प्रियंगु मंजरी से उसका विवाह हो जाता है। इसकी विस्तार से जो कथा है वो इसके कथानक में मैं आपको बताऊंगी, लेकिन यहाँ पर आप थोड़ा सा पात्रों के बारे में जान लें ताकि जब हम इसका कथानक करें तो उसमें आपको बहुत अच्छे से ये घटनाक्रम समझ में आ जाए। और दूसरे अंक में प्रमुख घटना क्या है, जो प्रियंगु मंजरी है वो मल्लिका से मिलने के लिए आती है, क्योंकि प्रियंगु मंजरी ये जानती है कि जो कालिदास है ये किससे प्रेम करते हैं, ये मल्लिका से प्रेम करते हैं। तो वो ये जानना चाहती है कि उस स्त्री में ऐसा क्या है कि कालिदास उसकी तरफ आकर्षित है, या उस इलाके में, उस गांव में ऐसा क्या है कि जो कालिदास के काव्य का आधार बना है, क्योंकि कालिदास का जो काव्य है वो मल्लिका से प्रभावित है। तो इसी बात को जानने के लिए प्रियंगु मंजरी वहाँ पर आती है। तो यहाँ पर रंगणी, संगणी, अनुस्वार, अनुनासिक ये सब रानी के साथ आते हैं और ये सब इस कथा को जो दूसरा अंक है उसे आगे बढ़ाने में ये सहायक सिद्ध हुए हैं, जो गौण पात्र होते हुए भी सहायक सिद्ध हुए हैं। इस दूसरे दृश्य में मल्लिका की दुरावस्था का चित्रण किया गया है कि मल्लिका कालिदास के चले जाने के पश्चात किस प्रकार अभाव में अपना जीवन व्यतीत कर रही है, वो इसमें दूसरे अंक में दिखाया है। तीसरे अंक की अगर बात करें तो इसमें जो प्रमुख पात्र है वो मातुल है, मल्लिका और कालिदास है। इसमें प्रमुख घटना क्या घटित होती है, कालिदास संन्यासी बन जाता है, भोग विलास के जीवन को छोड़कर राज वैभव के सुखों को त्याग कर कालिदास संन्यासी बन जाता है। लेकिन मल्लिका अपनी भौतिक आवश्यकताओं के कारण विलोम के साथ रहना स्वीकार कर लेती है। विलोम को यहाँ पर प्रतिनायक माना जा सकता है, जो कि कालिदास का ही मित्र है और मल्लिका से प्रेम भी करता है, लेकिन मल्लिका विलोम से प्रेम नहीं करती। परिस्थितियों के वश विवश होकर, परिस्थितियों से हार कर मल्लिका विलोम के साथ रहना स्वीकार कर लेती है।
और अपनी नन्ही बच्ची के साथ वो विलोम के साथ अपना जीवन व्यतीत करती है। अंतिम समय में कालिदास मल्लिका से मिलने के लिए आते हैं, लेकिन जब उसे पता चलता है कि मल्लिका की एक बेटी भी है तो कालिदास चुपचाप वहाँ से चले जाते हैं बिना कुछ कहे। और जिस दिन वो अंतिम दिन है वो कौन सा है, वो भी आषाढ़ का ही पहला दिन है जब घोर बारिश हो रही है। तो इसीलिए यहाँ पर आषाढ़ का एक दिन जो नाटक का शीर्षक है वो निर्धारित किया गया है, क्योंकि घटनाक्रम या कहानी जो नाटक है वो प्रारंभ होता है वो भी आषाढ़ के प्रथम दिन से ही प्रारंभ होता है और इस नाटक की समाप्ति भी आषाढ़ के प्रथम दिन से ही समाप्ति भी होती है। तो ये अंक विधान और उसमें प्रमुख पात्रों के बारे में मैंने आपको बताया। इसके विस्तार से जो घटनाक्रम या कहानी है वो हम इसके कथानक या तत्वों की समीक्षा जब करेंगे तो उसमें मैं आपको करवाऊंगी, लेकिन ये वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा, इससे आप इसके पात्रों के बारे में जान पाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि मोहन राकेश का ये नाटक और इस नाटक में जो पात्रों को संकलित किया गया है, जो पात्र शामिल किए गए हैं, वो आप बहुत अच्छे से इनको जान पाओगे, इनको समझ पाओगे। इनके चरित्र के बारे में या इनके इन कौन से नाटक की कैसी भूमिका है, कौन से पात्र की इस नाटक में कैसी भूमिका है, ये हम नाटक के कथानक में करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा।